तो जी इस शुक्रवार को तीन फिल्में रिलीज हो रही हैं, दो बॉलीवुड की यानी हिंदी या उर्दू भाषा में है और एक तेलुगु भाषा की फिल्म जो हिंदी में पूरे भारत में रिलीज हो रही है और चीख चीख कर कह रही है कृष्णा एक रियलिटी है ना कि मिथ, जैसे कि कृष्णा को माइथोलॉजी या मिथ लेफ्ट के प्रोपेगेंडा के तहत कह दिया जाता है और हमारी हिस्ट्री बुक्स ने भी वैसा ही कुछ बना दिया है। तो आपको कौन सी फिल्म देखनी चाहिए लॉजिकल रीजनिंग के साथ इस वीडियो में बताया जाएगा। आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए आज की ताज़ा खबर। देश में एक अलग लेवल पर बवाल चल रहा है। Boycott Bollywood, boycott Lal Singh Chaddha, boycott Rakshabandhan सब चल चुका है। लोग अपनी गाड़ियों के पीछे इस प्रकार के पोस्टर लगवाकर चल रहे हैं। ऐसा बवाल ना भूतो ना भविष्यति है। और इस सब के बाद अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू ने भी कह दिया है कि फिल्म तो हमारी भी आ रही है, हमें बॉयकॉट किया जाए।
हम लोग बॉयकॉट बॉयकॉट नहीं, हम लोग हम लोग लेफ्ट आउट फील कर रहे हैं।
हाँ, मेरे को वही बॉयकॉट होना है।
हम लोग को ना, हमें भी ट्विटर पे ट्रेंड होना, बॉयकॉट कश्यप, बॉयकॉट तापसी।
प्लीज।
लोगों ने कहा तुम्हारी फिल्मों को बॉयकॉट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो वैसे ही नहीं चलती। जिस एक्टर की फिल्में चार हजार रुपए कमा रही हों दिन में, उसे क्या ही बॉयकॉट किया जाए, उसे तो चंदा देना चाहिए। फिल्मों के लिए आज के समय में दो एक्सट्रीम्स में बातें चल रही हैं। एक एक्सट्रीम कह रहा है कि बॉयकॉट करो, दूसरा कह रहा है कि नहीं, हम इन फिल्मों के साथ खड़े हुए हैं। कॉमेडियन अतुल खत्री ने कहा दुनिया में यूक्रेन रूस की आपस में बाज रही है, इजराइल और गांजा इनकी भी चल रही है, चीन और ताइवान भी गुथने को तैयार बैठे हैं और भक्त बॉयकॉट Lal Singh Chaddha चला रहे हैं। पर खत्री जी बात यह समझ में नहीं आई, अब क्या साला एक पिक्चर के लिए रूस इजराइल की आर्मी में शामिल हो जाएं क्या? क्या कर लें भाई बताओ। और भाई वहां जो भी चल रहा है वो उनके देश जाने, इसमें भारत के लोग क्या करें। साला यूक्रेन का प्रेसिडेंट खुद वोग की मैगजीन में कवर फोटो पर फोटो खिंचवा रहा है, हैं? भारत के लोग इस फिल्म पर अपनी राय ना रखें, बताओ लॉजिक है कोई इस बात का? इन्हें बहुत लग रहा है। एन डी टी वी कह रहा है भारत के लोगों ने aamir khan के अगेंस्ट एक शब्द जिसकी spelling H A T E है उसका कुटीर उद्योग खोल दिया है।
There is an entire cottage industry of people, and I'm conscious when we use this word, cottage industry, which operates on the basis of hating.
आज के समय में प्राइम टाइम पर प्रत्येक न्यूज चैनल की यदि कुछ बात चल रही है तो वो यही है कि इस फिल्म के विरोध में या उसके सपोर्ट में, डिबेट इन्हीं पे है। तो ऐसे में ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किस फिल्म को देखा जाए किसको नहीं। rakshabandhan और Lal Singh Chaddha और karthikeya 2, ये तीनों भारतीय फिल्में इस सप्ताह रिलीज होंगी और कौन सी फिल्म कैसा करेगी ये आगे देखना होगा। Lal Singh Chaddha aamir khan का स्वयं का प्रोडक्शन है, डायरेक्टर जो हैं उसके वो हैं अद्वैत चंदन और इन्होंने इससे पहले सीक्रेट सुपरस्टार बनाई थी जो कि भारत में तो चली नहीं पर चीन में बहुत बड़ी हिट हो गई। अब भाई चीन में हिट हुई और वहां की मीडिया ने इसके बारे में कुछ छापा नहीं, चीन के लोगों ने इसके बारे में कुछ बोला नहीं, तो सीधा एक हजार करोड़ चीन में कैसे कमा लिए इस फिल्म ने, ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आया। और कुछ लोग इसके अराउंड कॉन्स्पिरेसी थियरी चलाते हैं कि ब्लैक मनी को व्हाइट करने का आसान सा तरीका था कि चीन में कितना कमाई हो गया उसका किसी को कुछ पता नहीं, और जो बोला उससे ब्लैक का व्हाइट हो गया। अब ये भाई जो है ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, इसका सच्चाई से कितना लेना देना है वो हमें पता नहीं। दूसरी ओर ये फिल्म फॉरेस्ट गंप की रीमेक है। अब आप ये देखो, ये है टॉम हैंक्स फॉरेस्ट गंप में जब आर्मी ज्वाइन करते हैं, और ये है aamir khan इस फिल्म में। देखो एक्सप्रेशन देखो। अब भाई सस्ती कॉपी को देखना कितना लॉजिकल है ये मुझे तो पता नहीं। और ये फिल्म फ्री में अवेलेबल भी है, फॉरेस्ट गंप देख लीजिए। दूसरा ये aamir khan भाई साहब है, जो जब इजराइल के प्रेसिडेंट भारत में आए थे तो इन भाई साहब ने उनसे मिलने के लिए मना कर दिया, जबकि इजराइल भारत का मित्र राष्ट्र रहा है। कारगिल के समय इजराइल ने भारत का समर्थन किया, उसे बड़े सारे इक्विपमेंट दिए, जिससे भारत उस समय पाकिस्तान पर विजय पा पाया। वहीं ये भाई साहब, यही aamir khan भाई साहब, तुर्की जाकर वहां के प्रेसिडेंट और उनके परिवार से मिलकर आते हैं, जबकि तुर्की कश्मीर में मर्सिनरीज भेज रहा है लड़ने के लिए पैसे देके। कश्मीर इशू पर पाकिस्तान को सपोर्ट करता रहा है हमेशा, आज भी कर रहा है। अब भाई इनके अलावा है दूसरी फिल्म rakshabandhan, जिसे आनंद रॉय ने प्रोड्यूस किया है, डायरेक्ट भी उन्होंने ही किया है। इससे पहले जिन्होंने तनु वेड्स मनु और रांझना बनाई थी, दोनों फिल्में बढ़िया थी अगर टेक्निकल दृष्टि से देखा जाए। पर ये भाई साहब ची ग्वेरा के कुछ अलग लेवल पर फैन लगते हैं। तनु वेड्स मनु में भी इन्होंने कंगना के रूम में ची ग्वेरो की फोटो लगवाई थी, और ची ग्वेरो पर आज तक विश्व ये निर्णय नहीं बना पाया है कि क्या वो एक रेवोल्यूशनरी थे जैसा लेफ्ट बोलता है, या फिर वो ऐसी एक मशीन थे जैसा आप आर्टिकल देख रहे हैं। और रांझना में दूसरी ओर लेफ्ट की आइडियोलॉजी को बहुत भोकाल दिखाया गया था, जिसमें अभय देओल एक ऐसा नेता था जिससे सबको इंस्पिरेशन ले लेनी चाहिए और सोचना चाहिए कि भारत में इसी प्रकार के नेता होने चाहिए। जे एन यू को कूल दिखाया गया और लोगों के मन में एक परसेप्शन बनाया गया कि लेफ्ट कितना अच्छा है, जबकि जे एन यू से जो नेता निकले हैं वो हैं कन्हैया कुमार, उमर खालिद, जिनमें से एक आर्मी के लिए ये बोलता है
कि कश्मीर के अंदर महिलाओं का बहिष्कार किया जाता है सुरक्षा बलों के द्वारा।
और दूसरा जेल में पड़ा है भारत के विरुद्ध भोकाल मचाने के लिए। दिल्ली में सी ए ए के समय जो हुआ उसमें भी कमबख्त का नाम है, पुलिस ने ऐसा कहा है। पर फिल्म में नेताजी कूल थे, इंस्पिरेशन थे। जिस लेफ्ट को पक्ष देती वो फिल्म है, उस लेफ्ट की अरुंधति रॉय के कश्मीर के बारे में कुछ ऐसे विचार हैं।
Madam, is Kashmir an integral part of India or not? Is Kashmir an integral part of India or not? About five times.
So I said, look, Kashmir has never been an integral part of India.
और उसी अरुंधति रॉय से इंस्पिरेशन लेकर जे एन यू के बालक अफजल गुरु की याद में उसकी बरसी मनाते हैं, क्योंकि अफजल गुरु तो अच्छा व्यक्ति था भाई। परंतु फिल्म में इन्हें स्टार दिखाया जाता है, मानो ये रेवोल्यूशन ला देंगे देश के अंदर। देश को इनकी कितनी आवश्यकता है, पर यह नहीं पता देश इनका आर्थिक खर्चा भी उठा रहा है। जो पॉलिटिकल पार्टी दिखाई गई वो थी लेफ्टिस्ट आयसा, और जे एन यू के ये बालक, इसलिए जो सॉफ्टली खेला जा रहा है वो बहुत भयानक है। नहीं, मैं मानता हूं कि रांझना में हीरो ने सोनम और स्वरा में से जब चुनने को कहा गया तो उसने मृत्यु चुन ली, पर ये जो मैंने बताया वो भी तो माइंड में रखने वाली बात है, नहीं? और इस सब के ऊपर जिस कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी की बात अपनी फिल्मों के माध्यम से की जा रही है इनके द्वारा, उसी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी के जो जनक थे यानी कार्ल मार्क्स, उन्होंने भारत में ब्रिटेन के ऑक्यूपेशन को कहा था कि बहुत अच्छी बात है, भारतीयों के साथ ब्रिटेन बहुत बढ़िया कर रहा है। और इसके अलावा उसकी राइटर कनिका ढिल्लों के ये ट्वीट्स जो कि एक समुदाय को टारगेट कर रहे थे। अब बात करते हैं तीसरी फिल्म की, उसके लिए चलते हैं अगले अध्याय में। तो जी तीसरी फिल्म है karthikeya two, जो कि तेलुगु ओरिजिनल फिल्म है और हिंदी में उसे डब करके सभी स्थानों पर रिलीज किया जा रहा है। ये फिल्म बात करती है कृष्ण भगवान की। अनुपम खेर ने इस फिल्म में काम किया और इसमें काम करने के उपरांत इन्होंने कहा कि भाई इतने पावरफुल डायलॉग्स हैं, इतनी पावरफुल स्क्रिप्ट है, तो इसके लिए एक हैशटैग अलग से चलाना चाहिए जिसके माध्यम से इसको प्रमोट करना चाहिए। और हैशटैग था कृष्णा is truth. Film भगवान कृष्ण, जिन्हें भारतीय टेक्स्ट बुक में या सभी जगहों पर मिथ बताते हैं, माइथोलॉजी बताते हैं, ये फिल्म उन्हें ट्रुथ कह रही है, उन्हें इतिहास कह रही है और ना केवल इतिहास कह रही है बल्कि प्रूफ्स भी दे रही है कि भगवान कृष्ण इतिहास का एक अभिन्न अंग है, ना कि एक मिथ। सूडो सेकुलरिज्म से लड़ती हुई ये फिल्म थोड़ी अलग है। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये फिल्म पहले पार्ट से कहीं से भी कनेक्टेड नहीं है और पूर्णतः एक अलग स्टोरी है। और यदि आप फर्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं तो भाई उसका भी हिंदी अनुवाद, हिंदी डब्ड यूट्यूब पर अवेलेबल है। एक अजीब दास्तां शापित के नाम से आप सर्च कर सकते हैं। तो इन तीनों में से आप कौन सी फिल्म देखेंगे, आशा है आपको समझ में आ चुका होगा। तो आशा ये भी है कि वीडियो आपको बढ़िया लगी होगी। वीडियो बढ़िया लगी तो भाई सब्सक्राइब करिए और हमें सपोर्ट करने के लिए यू पी आई और Patreon के माध्यम से सपोर्ट किया जा सकता है। आप हमें देख रहे थे आज की ताज़ा खबर पर। जय हिंद, जय भारत।